वेल्कम टो मैं नीव व्लॉग तेनो पंखुडी तिवारी तो हो गई है पैंलि हम लोग की सुभा गुद मॉशनि आप सभी को भी तो आज हमारे हां हल्दी के कालकरपम और शादी पापापा उठ चुके हैं इचली देखते हैं बाहर करना जारा क्या हो रहा है वो गया है गर्म गरम कॉफी पीने के लिए आज उन्होंने सेल्फ सर्विस नहीं लिया पर शाय की सिने बुलाया तो गये देखिए यहां खना जारा लकर अगरा हैं बहुत अज अबी सोते ही रहें घरी के लिए यहां पर डिकोरेशन होना इस्टाट हो गया है पंकुडी और अम यह मोग तो सोते ही रहे थे न बहुत सुंदर लग रहा है आज सुमिंग पूर में पर पंखुडी नहाएगी पापा आओ हमको लेकर आओ नहीं बहुत ही सुन्दर लग लग लड़ी को सच मीमा मैं चलती हूं फटाफट अब कॉफी चाय जो भी कुछ पीना है फटाफट पी का वेडियो जाती हूं उसके बाद चलते हैं नीचे वीडियो में बने रहेगा रह इसे हर एक वीडियो को देते चले जाए मेरेसास आप भी एंजॉइक करिएगा और बहुत अच्छी वीडियो में आपके साथ लेकर आ रहे हूं और मेरेसासाथ आप भी हर्दी में हर्दी शादी का एंजॉइ करिया और देखिए हम लोगों का आओफट कया होता है कैसे होत इनकी भी मॉर्निंग अभी जस्ट हुई है और यहाँ पर गुमारे भईयाजी यह डिकॉरिशन मगेरा करने हैं यह देखिए अभी मेरा प्यारा प्यारा आशा ब्लोग आपको बहुत अच्या लगीगा यह पती दियों आगे हैं हमारे चाली को फ्माइग काड़ पती हो ऐसे अगर अगर आप सुबाश्य दूप अटे हैं आपको गरमा गरम चाय काफी मिल जाती तो मॉनिंग आपकी बहुत है अच्छी कोल्डिंग पी रही हो अले बापले कोल्डिंग पी रही है पंकुरी बुद मॉनिंग हो गई है कोल्डिंग पीएगी मैं फेवरेट इडली एंड पोहा पपाया यहां पर मैंने लिया है कोकोनेट चटनी यहां पर चिली की चटनी है और पंकुरी लगी है अपने स्वास पर ज्याद देने के लिए और इंजूसी तो अनन्त को कुछ समझ में नहीं आया है विचारे इडली पर लगे हुए है इडली बहुत सही है यहां पर राखी दीरी को बहुत चिंता थी कि नास्ता मिले गया नहीं तो फाइनले इनको नास्ता मिल गया है मैडम को बहुत चित्ता है नास्ते फटा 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 हमने ब्रिकफास्ट के फिर हम निकल पड़े घूमने के लिए बगल में क्योंकि अभी हमारे पर बहुत ही समय था तब तक हमने सुचा को चिंजवाय कर लेते हैं लोग चल पड़े हैं नदी की पार फिचर की सुटिंग जहां होई थी दूला दूलो की प्रिवेडिंग पहले कर वाएंगे यहां पर तुनों शादी हो जाएगी तैयारी चल रही है हमारे भाईया और भाभी की शादी यहां पर होगी पति देव मौसा जी कानपुरवाली मौसी जी इनके बारे मैंने पहले भी बताया आपको ब्लॉग में यह हमारी राखी दी इसके बाएं कभी नहीं बताएं ब्लॉग की नहीं आई हैं का ब्लॉग में आप लोग इनका चहरा पहचानते होंगे इनको देखके लाइक का रास्ता बहुत बढ़िया है कुछ लोग वहां पर मौसी जी हमारी अपने अपको बचा बचा के उतर रही है कि कहीं डालेक नदी में ही नगिर जाएं और मामी यह देखिए में जूम करके दिखाती हूं मौसी जी मुझे हाथ देते हुए है हेलो टाटा करते हुए यह देखिए वहीं से हाथ दीजिए आप लोग एक रो फोटो क्लिक कर देती हूं हो गया यहां का नजरे सच में बहुत ही अच्छा लग रहा ओपर से सुबा लग नौ साड़े नौ बजने की इतना अच्छा लग रहा है नजर सच में क्या ही बताओं आपको पंगली देखुए वहीं है कहां जा रही हो मामा की हल्दी में पंकुडी जा रही है और बहुत ही क्यूट लग रही है और यहां से माही भी आ गई है कितनी देखू माही कितनी क्यूट सी लग रही है हमारे तीनों बच्चिया वाव यह चोटा बच्चे जो बाल रहा है पंगडी है मेरी बहन चोटी जी अभी मेरे पीछे मेरी बहन भी खड़ी है और मैं तयार हो रही हूँ हल्दी फंक्शन में जाने के लिए देखिये मेरी साड़ी एंड एंगल्स कर दो में जाने के लिए फमледा कर दोर सिखार के लिएक malicious आड़ी है यह चोटी में हुआ है कर दो लिए िवहर रहा है जाने कर दो पक के दõंगी है कर दो लिए खड़ी है मेरी अई खांगी आ इन कर दो और फवा समय में है strax कि इस वीडियो में मैंने जड़ा वाइस ओवर नहीं कि जो हमारी फैमिली मस्ती थी डांस वगयर था मैंने आप तक शेयर किया है क्योंकि बहुत धिर सारी मस्ती हमने साथ मिलकर किया और अभी कहीं जाहिएगा नहीं नेक्स पार्ट आपके साथ फिर मैं लेकर आने वाली हू और चैनल पर नए हैं तो फटा फट चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए जिसे हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पॉस्ट देए वीडियो को जाले साथ लाइक शेयर करते नहीं सो बाइबाइब